सामने हमारा परिवर्तन पत्र की जब आप इमेज ले लें, फिर उसके बार नेदराबच्च एक एक करके आपसे तमाम रोची जेंगे और आपसे आग्रह है कि चुनाओं में, तुकि ये चुनाव आपका भी है, आप इस चुनाओं में एं मत्रों को आगे लेंगे. इन मत्यों को नहीं जो आस्मानी हैं जो जमीन जो फिर्मों पर हैं उस पर पात हो मैं आगरह करूंगा हमारे तमाम नीता मेरा वला कहा है सब एक साथ खड़े होगा के किसको जिस ले करें आचा जो जो हमारा विशर है जो पिहार का विशर है उसी पर पात हो और किसी विशर है सबी हमारे पत्रकार यह एलेक्ट्रोनेक प्रेंट और जिते हमारे यूट्यूबर्स पोर्टिल मीडिया के साथी है आज जैसा मनोज जाजी ने बताया कि सुबह सुबह आज हम लोग ने परिवत्तन पत्र हम लोग ने रिलीस किया है यानि चौबीस में चौबीस जन वचन हम लोग लेकर के आए हैं और जो चौबीस जन वचन है यह हमारा कमिट्मेंट है प्रन है जिस चीज को जिस जिविवारी को हम लोग पूरा करेंगे और बहुत ही महत्पून बाते हैं इसमें जिससे बिहार देश के हमारी जनता कब भला कैसे हो बिहार की तरकी कैसे हो विकास कैसे है और हम लोग जब कोई बात कहते हैं तो उसको कड़के दिखाते हैं हम लोगों ने 20 में जो जो मुद्दे लाए है उस सारे मुद्दों को 17 महिने में हम लोगों कोशिश रही कि सारे मुद्दे में हम लोग फूरा के हैं हाला कि कि दो चार सीट से अलोग कम रहेंगे कि सरकार लेकिन जब भी सत्रा महीने हमको मौका मिला जिस परिस्तिती में है जो हमारा कमिट्मेंट था प्रण था उसको हम लोगों ने पूरा जी आप देखें कि इस सत्रा महीने में जो देश में कहीं नहीं हुआ हाना दो चार सीजें वह हम लोगों ने बिहार दे सत्रा महीने में कर के दिखा है पांच लाख नौकरी सरकारी नौकरी था देश पे इतने बड़े पैमाने पे किसी को नौकरी ने दी बहुते हम लोगों ने झाती अधारित गंदा कराया और आरक्षिन की सीमा जो है 75 परसेंट अम लोगों ने किया था 2020 में आप लोगों को भी पता होगा कि हमने कहा था कि तब लाडू के तर्ज पर हम लोग आरक्षिन की सीमा भीहार में बढ़ाएं तो उसको भी किया हम लोगों ने आएटी पॉलिसी टूरिजम पॉलिसी खेल ली यह भी प्रॉमिस किया था कि जो पढ़ेंगे उनको तो नौक्री मिलेगी लेकिन और राजियों में है कि भाई जो गडल लाता है देश के लिए जो अच्छा खिलारी है उसको भी नौक्री मिलनी चाहिए और हम लोगों ने उस दीति को भी लाकर कि जो है लगबग के घंतर-बहंतर शिराडियों को नौक्रिया की और हाइस सांग था भी एस्पी लेवलिगा तो इस काम को भी हम लोगों ने पूरा किया और आप लोग सब्लोग समझ रहे हैं कि यह चुणाओं है बिहार की जनता भी 24 के चुनाओं में हम बिहार की जनता के लिए क्या कमिट्मेंट करते हैं क्या नया लाग है तो आज परिवत्तन पत्र के जरीए 24 जनवचन यानि 24 का चुनाओं और 24 जनवचन अब लोग लाएंगा डीटेल्स और सारी बाते आप लोगों को देर दी जाएगी लेकिन जो प् लोगों की समझ रखना चाहिए जनमत चनता अगर हमको ताकष्ट देती है अगर हमारी इंडिय एलाइंस की सरकार बने गए निहां तो देश भर में 1 करोड नौजवानों को नौकरी सरकाली नौकरी हम लोग देने का काम त्य के गउने का 1 करोड नौकरी पुरे देश पुरे देश में 30 लाख नौक्रियां जो है रिक्त पड़ी है उसको तो भड़ेंगे ही भड़ेंगे लेकिन 70 लाख नौक्री का जो है पदो का हम लोग स्रिजन करेंगे आप लोग जानते हैं नौक्री बेरोजगारी सबसे बड़ा हम लोगों का दुश्मन है आज भाजपा के लोग इसके कोई चप्चा नहीं करते हैं दो करोड हर साल उन्हें नौक्री का वादा किया था लेकिन हम लोग सच्चे लोग हैं जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं तो पूरे देश पर में एक करोड लोगों को हम लोग जो है सरकारी लौकरी देने का काम करें दो तारीक जो है वो दो टेट याद कर लिए देश में पंद्रा अगस्त आने वाला जो पंद्रा अगस्त है आपको बेरोज गाली से आजादी मिलना शुरू हो जाएगा आने वाला जो सबें हमरा देश अजाद हुआ था जिस तारीक को हम लोगों का प्रण है कि हम लो तरह अगस्त से बेरोज गाली से आजादी हम लोग लाएं यानि सरकार आएगी तो 15 अगस्ट से हम लोग जो है नौकरी की प्रक्रिया शुरू कर देगे दूसरा तारीक हम लोग भ्यान से रखेगा जो आने वाला रक्षा बंदन है घरी परिवार की बेहनों को । हम लोग त्रते एक वार्ष में एक लाख रुपे का साहता हम लोग देने का खाम करेंगे जो रक्षा बंदन आएगा उसी दिन से हमारी बेहनों को जो गरीग परिवार में हर एक साल एक लाख रुपे का हम लोग जो है सहता देंगे और आप लोगों के समझ हम बताना चाहेंगे तीसरा की पांच सो रुपे में गैस सिलडर का भाव जो है कर दिया जाएगे आज जो है बारा सो पंदरा सो मिलता है अगर हम लोगों की सरकार बनेगी तो इसको महेंगाई जो चरम सीवा पर है मेंगाई को कम करने के लिए पांट सो रुपे में गयाज सिनेडर जो है उस चीज़ को हम लोग कर देंगे पुरानी पेंशन योजना OPS को हम लोग लागू करेंगे और सबसे महिद पून बिहार को विशेष राज का दरजा हम लोग दिलाएंगे बिहार को विशेष राज का दरजा दिलाएंगे अगला पॉइंट ये भी बिहार के लिए बहुत ही महत पून है हमारी सरकार बनेगी तो बिहार में स्पेशल पैकेज अलग से हम लोग देंगे तो इमोदी जी वाला नहीं कि बंगार से यूपितर गैस लाइंग पाइफ लाइंग जाना जो बिहार का भाग है उसका पाट जोड दिये अब बोल दिल की पैकेज में आगे नहीं डेडिकेटेड स्पेशल पैकेज बिहार को हम लोग देने का काम करेंगे एक लाग साथ हजार करोड का अगर लोकसवाच्षेतर वाइज इसको अगर हम बाटेंगे तो प्रते एक लोगसवाच्षेतर में चार हजार करोड रुपे हम लोग हर लोगसवाच्षेतर में देंगे पिजली जो है बिहार का बिजली का जो दण है सबसे महंगा है पुरे देश बेंगे बहुत महंगा है बिहार की जितना महंगा बिजली और कहीं नहीं मिलता है तो हम लोगों की सरकार बनेगी तो दो सो यूनित फ्री बिजली हम लोग बिहार की जंता को उपलब्द कराने का काम करेंगे और फशलों का दस फशलों का नित्तम समथन मून MSP जो है हम लोग बिलाएंगे स्वामी नाथन जी के जो रुपोर्ट है जो सिफारिशे हैं उसको हम लोग पुरे देश बढ़ में लागू करेंगे और यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण बात है हम जगह जगह जा रहे हैं नौजवान बहुत परिशान है अग्दीवी रियोज्ञा से ना पेंशन मिलेगा ना ग्राशिटी मिलेगी ना कैंटीन की सुविधा मिलेगी ना शहीत का दर्जा मिलेगा चार साल के बाद जो है उनको हटा दिया जाएगा तो हमारी अगर सरकार बनेगी तो जो चार वर्षी अग्दी मीर योज्ञा है इसको हम लोग बंद करेंगे और ड्यूटी के दरान शहीद अड़ सैनिक बलों जैसे सीहार पीएफ आईटी बीपी एससबी सी आईएसफ इत्यादी के जवानों को शहीद का दर्जा दिया जाएगा तो बहुत ही महत्पूर्ण बात प्यारा मिलिट्री फोर्ष जितने हैं उनलों की लंबे अर्शे से बिमांड रही है कि भाई यूटी के दौरान अगर शहीद होता है हमारा जवान तो उनको शहीद का दर्जा नहीं दिया गया है तो हम लोग उन सारे प्यारा मिलिट्री फोर्ष जितने हैं देजबन में उनको शहीद का दर्जा देंगे और चार्वर शियर अगनी वीव जो योजना इन्रों ने लाया है इसको समाप्त करेंगे और जैसे बहाली निकलती थी वैसी नी बहाली हम लोग निकलवाएंगे विहार में अच्छी कनेक्टिविटी हो उसके लिए पांच नए एरपोर्ट हम लोग बनवाएंगे पूर्णिया में भागल पुर में मुझफर पुर में गुपाल गंज में और रक्सौर में ताकि अच्छी कनेक्टिविटी जो है हम लोगों को दे सके एरपोर्ट बनेगा तो शेथ जो है विक्सित हो आगे बनेगा इसमें पांच नाम हम बता दें पर से पूर्णिया भागल पुर मुझफर पुर गुपाल गंज और रक्सौर में नए एरपोर्ट कर निर्मान कराया जाएगा अगला पुइंट मंडल कमिशन के बाकी बचे जितने शिफारिशे है उसको हम लोग लावू करेगे और यहीं नहीं हम लोगों ने जातिया धारित गंदा कराया जातिया धारित गंदा तो कराया तो साथ में हम लोगों ने औरक्षन की सीमा को बढ़ाया पचातर पर स्काइब आज बने ही चाचा जी उदर चले गए हो लेकिन इस बातों को भूल डाते हैं सचिवाले में सभी उनके मंत्रियों के साथ हम भी डिप्टी सियंते हम लोग ने प्रेस कॉंफेंस किया था और भारत सरकार को कैबिने ने फारिश भी की थी कि भाई जो आरक्षन की सीमा हम लो जो गरीब भाई है उनका 10 परसें जो था और रहे गया अर्थी पिछडों का दलितों का दिवासी भाईयों का जारी 75 परसें जो आरक्षन बढ़ा उसको हम लोग शेडियू लाइन में डालेंगे अब इस पर मुप्टमत्री जी चर्चा दी करते हैं इतने महीने हो गए सरक कोई भी कोट चला जाते हैं और इसी देरी के कारत जान मूझ के विलम किया गया भाजपा के दोरा ताकि कोई ना कोई ये पीछर से कोट में बेजवा करके इस आरक्षन के सीमा को खतम करने हैं तो हमारी सरकार बढ़ेगी तो जो आरक्षन जो हम लोग ने बढ़ाया है उसक को शेडियूल नाइन में हम लोग करेंगे विहार में अदोगी करण को बढ़ावा भी दिया जाएगा और स्वास्त का अधिकार जो है पूरे देश में उसको हम लोग लागू करेंगे ताकि फ्री में स्वास्त सुरधा सभी लोगों को उपलब हो जाएगा तो ये ऐसे तो 24 वचन है जन वचन इसमें आप लोगों को हम बटवा दें मिलेगे लेकिन जो प्रमुक बाते थी इन में से हम सब्जे कि आप लोगों के समच इस बातों को रखे तो आप समझ सकते हैं कि 15 अगस्त से बेरोजगारी से अजादी हम लोग लेकर के आएगे रक्षा बंदन में गड़ी बहनों को हम लोग प्रते एक वर्ष एक एक लाक रुप्या हम लोग देंगे दो सफ यूनिट फ्री बिजिली हम लोग देंगे तो ये सारा काम हम लोग करने जा रहे हैं तो अगर कुछ सवा आप एक बात सब्जिए कॉंग्रेस के लोगों ने अपना भोष्णा पत्र जारी किया और आज हम लोगों ने अपना पड़िवतन पत्र जो है वो आप लोगों के सबच रखा है कॉंग्रेस पाटी ने कहा है कि 30 लाग नौकरिया दी जाएंगे मेरा माला अच्छी बात है लेकिन इसको हम लोग और मजबूती के साथ सतर लाग पद से जज़ जो है किया जा सकता है कैसे यह बड़ा सवाल होगा पिछले बार भी लोग कहते थे हमारे चाचा कहां से लाएगा दस लाग देज भर के जितने आर्थ शास्त्री थे कहते थे कहां से आएगा पैसा कैसे होगा तो सत्रा मेरे पांस लाग नौकरिया कैसे ने दिए भाई कि पहली बार हमारे चासा तो कि अधार बाप के पैसे लाएगा और आज तो कहते हैं कि हमें ने किया अच्छी बात है आप ड़ी किया तो कह सकते हैं लेकिन सबसे पहली बार तो मेरे मूझ से सुने कि तो तीस लाग जो पॉंघ ने किया है वह केवल इक पने और जब हम लोग ने बिझा था तो सारे चार नाख पदे रिक्ती सारे चार लाग तो हम लोगों ने कूरा रिसर्च करके यह किया है कि हर साल जो है बहूत लोग रिटायड होते हैं और और शुलिजे, दस सालों में, बोदी जी ने रेलवे हुए या सेना हुए, सबसे ज्यादा जो बाहलिया निकलती थी, इस बाद दस साल में कितना बाहली निकला, कोई बाहली निकला, तो हम लोग दिल्ली में मैंटर्स करता है नंबर, अगर नंबर जनता हमको ताक कर देगी, वही तो कह रहे है, अगर हमारे को 24 सीथ पर हम लोग चुनाव लगते हैं, तो 25 सीथ पर जीत के जाएंगे, तो हम लोग काम करेंगे, यूपीए वन में, आप लोगों ने करके दिखाया, सेकेंड राज्रेस पार्टी थी 2004 में, राश्ची जनता काल, कॉंग्रेस पार्टी के बाद, और प्रधान मंत्री बनाने में हम लोगों की सहवती रही, तब जाकर के बन मुहान सेंग जी, प्रधान मंत्री लोगों ने भुष्रा किया, तो ये हम पर छोड़ दीजिए, जो मुख्यमंत्री असंभव कहते थे, उन से हमने संभव करवाया, अब लोग तो चाहते नौक्रे में ने, राहुल गांदी जी भी कह रहे हैं, हर जगा, तो हम लोग तो राहुल जी की बात को ही आगे बढ़ाने का काम कर हैं, उनकी हाँ तो ही हम लोग मजबूत करते हैं, हर पॉलिटिकल, हर पॉलिटिकल पार्टी को अपनी बात को रखने का अधिकार है, हमारे MP जीत के जाएंगे तो क्या करेंगे, इनी अजेल्डों पर काम करेंगे हमें पूरा विश्वा से भाई पत्रकार जाएंगे, कि हमारी सरकार बनने जानी है, तो उसकी चिल्ता अपना करें, हम सरकार के पार्ट होंगे, तो इस काम को कराएंगे, और भाई, गिप्टी सीमीन आखे हां, कौच्छा मुक्ष मंत्री से, किये न, सारा मांदेव पत्र पढ़िए, दोदर कीट का, जो जो कहे हैं, उसका काम देखिए, हुआ कि लिवो, वो हमारी जिम्हेवारी हैं, हम लोग करें, देश भर में, अरे भाई, देश का चुनाओं है, तो देश भर में हम लोग बिल्ली दर जोए करें, मना कहीं जगें अलग-अलग हैं, ले कि रेट अलग-अलग हिसाब से हैं, क्योंकि एक बिल्ली का दर पुरे देश में लागू नहीं है, लेकिन बिहार में, स्पैसिफिक, दो सो प्रतियों ने, हम लोग जो हैं, बिल्ली दर, जो हम लोग करें, चल लगए, चल लगए, शुद्री, होग इसुद्री, होग इसु झाल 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 झाल झाल